जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल पर। हमें रोहित वैदवान और आज फिर लेके आए हैं आपके लिए छोटी छोटी मगर मोटी बातें सीरीज में एक नया टॉपिक। ये है pedagogy special, एक ऐसा टॉपिक है जो आपको मदद देगा आपके ctet में हर सब्जेक्ट में, जो आपने लगभग कई बार आते हुए देखा भी होगा, जिससे रिलेटेड सवाल भी आते हैं और ये रिलेटेड है जिसका नाम है सीसीई। क्या है जी? सीसी। तो ये जो वर्ड है सीसीई, इसमें आप सारी चीजें तो जानते ही हैं, तो ज्यादा एक्सप्लेनेशन में तो नहीं जाएंगे हम, थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन। तो आपने एक वर्ड पढ़ा होगा कॉन्टिन्यूअस, इसको शॉर्ट लिख देते हैं। एक वर्ड होगा comprehensive, एक वर्ड क्या है comprehensive, और लास्ट वाला क्या है इवैल्यूएशन। तो जब आप पढ़ते हैं ये वाला वर्ड, तो कई बार ना जो लगभग तीन से चार बार सवाल पूछा जाता है वो पूछा जाता है इसके बारे में कि what is the meaning of comprehensive. तो अगर मैं आपसे कहूं तो अभी तक जितने भी ctet हुए हैं लगभग हर दूसरे साल ctet ने इस सवाल को पूछा है, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखिए जहां comprehensive वर्ड आ जाता है और जहां एक वर्ड और मिल जाता है को, तो याद रखिएगा जहां पर को होता है उसका मतलब होता है ऐड करना। ऐड करना मतलब क्या होता है जोड़ना। तो यहां पर जब ये comprehensive वर्ड बना होगा तो ये किन्हीं दो चीजों से बना होगा, और जो दो चीजों से दो वर्ड से बना है उसका मतलब है स्कॉलास्टिक, ठीक है जी, और तीसरे वाला है को स्कॉलास्टिक। तो यहाँ शॉर्ट में लिख दिया। तो इसका मतलब एक तो आपके क्या होते हैं शैक्षिक, हिंदी वाली मात्रा में उस पर ध्यान ना दीजिएगा प्लीज, गलत हो जाए तो माफी है। शैक्षिक है और को स्कॉलास्टिक मान लीजिएगा आपका स्पोर्ट्स खेल कूद से जुड़ा हुआ है यहाँ वाला। तो बच्चे आपसे अगर कभी भी कोई सवाल पूछा जाए कि what is the meaning of comprehensive, तो याद रखिएगा comprehensive का मतलब होता है जब आप बच्चे के ऑल ओवर डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं, उसके एकेडमिक और उसके सहायक को स्पोर्ट्स के बारे में। तो यहाँ हम बात नॉर्मली एक चीज और बता दें कि comprehensive का सिर्फ एक ही मतलब नहीं होगा, comprehensive का एक नया मतलब और आ जाता है और जिसका मतलब होता है ऑल ओवर डेवलपमेंट। क्या कहता है? All over development. तो इसका मतलब जब आप बच्चे के पूरे डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं तो तब आप कौन सा वर्ड यूज करते हैं? comprehensive. जब आप उसके स्कॉलास्टिक और को स्कॉलास्टिक के बारे में बात करके तब यूज क्या करते हैं? comprehensive. लेकिन आजकल आपको एक नया वर्ड और देखने को मिलने लगा है, और जो एक नया वर्ड आपको देखने को मिलता है वो है होलिस्टिक, ठीक है। तो जब आप बात करते हैं ये वाला, तो इसका मतलब कभी भी आपसे किसी ने अगर ये पूछा कि what is the meaning of comprehensive in CCE, तो कॉन्टिन्यूस था लगातार, comprehensive था उसका खेलकूद और उसका शैक्षिक दोनों को मिलाते हुए, इवैल्यूएशन का मतलब क्या समझ लीजिएगा रिजल्ट। तो आपसे यही सवाल पूछा जाएगा, बार बार यही पूछा जाता है what is the meaning of comprehensive. तो जब हम बच्चे के ऑल ओवर डेवलपमेंट की बात करते हैं तब भी comprehensive है, जब हम उसके होलिस्टिक बात करते हैं तब भी comprehensive है, और जब हम उसके स्कॉलास्टिक और को स्कॉलास्टिक की बात करते हैं तब भी क्या है, comprehensive. तो comprehensive का मतलब है ऑल ओवर डेवलपमेंट, जो हम भी आपका यही चाहते हैं कि आप पढ़ें अच्छे से और आपका डेवलपमेंट हो शैक्षणिक के जो टीचिंग के जो टर्म्स हैं उसके साथ। तो छोटी छोटी मगर मोटी बातों में आज का एक वर्ड था जिसका मतलब था comprehensive और जिसका मतलब मैंने आपको समझाया। अब आपको मेरे से इससे रिलेटेड एक सवाल मैं पूछ लेता हूं कि आपको मेरे को बताना है ये वाला कमेंट बॉक्स में जब आप पढ़ें कि सीसीई कब आया था। आप लोगों को मेरे को जवाब देना है इस वीडियो को देखने के बाद सीसीई कब आया था। तो देखिए, अगर मैं छोटी-छोटी वीडियो आपके लिए बना रहा हूं तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी और ये बताना पड़ेगा कि सीसीई कब आया था। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो के साथ फिर जल्दी। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिएगा। जय हिंद।